नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो ऑल्ट कॉइन के इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि अक्सर इस चैनल पे लोग मुझे कहा करते हैं कि हम हर रोज़ टेक्निकल एनालिसिस में केवल बिटकॉइन और एथेरियम करदानो के बारे में बात करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको ऑल्ट कॉइन पे कैसे स्ट्रैटेजी बनानी है, कब खरीदना है, कब बेचना है और बिटकॉइन और इथेरियम की चाल ऑल्ट कॉइन को कब कब किस डायरेक्शन में प्रभावित कर सकती है, आपको ऑल्ट कॉइन कब सही समय पर खरीदना है वो बताऊंगा। तो मेरे ख्याल से ये video one of the most important video है, तो आपको एंड तक देखना है। वीडियो पसंद आएगी तो आपको थम्स अप भी देना है क्योंकि इस वीडियो में हम बहुत सारे टेक्निकल चीजें कवर करने वाले हैं। तो मुझे मेरा मानना है कि ये आज तक की one of the important videos है, तो एंड तक जरूर देखिएगा। आपको टेक्निकल से हम चार्ट्स के थ्रू समझाएंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से, बेसिक तरीके से कि चार्ट खोलना कैसे है, अपने ऑल्ट कॉइन्स को बीटीसी से पेयर कैसे करना है, वो सब बताएंगे। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए और बेल आइकन भी दबाना, वरना इस तरह की वीडियोस जो देर रात आती हैं वो आपसे मिस हो सकती हैं। तो फटाफट से शुरू करते हैं। <clears throat> ये जो मैं चार्ट आपको दिखा रहा हूं ये वीकली बेसिस पे बिटकॉइन का चार्ट है। अगर आप बिटकॉइन की पहले चाल समझे 2017 की, मैं 2017 इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि वो सबसे बड़ा बुल रन था। हम करीब करीब अगस्त 2017 में 2000 डॉलर पे थे और दिसंबर 2017 में हम 20,000 डॉलर टच करके आए थे। तो ये 10x gain था Q4 में। अब हम Q4 में बैठे हैं, क्वार्टर फोर में, और सेम उसी तरीके की हमें अपेक्षा है कि बिटकॉइन जो है यहां सर 4 5 10 गुना जाए। तो 2017 का बुल रन जो है वो बिल्कुल हमारे लिए इसी तरीके से चला है जैसा 2021 का अभी तक जा रहा है। तो हुआ क्या 2017 के अंदर, 6 नवंबर के बाद अगर आप देखें तो वीकली कैंडल जो है वो सबकी सब ग्रीन थी, एक को छोड़कर। और इस दौरान बिटकॉइन की डोमिनेंस के चार्ट पर नजर डालें तो बिटकॉइन की डोमिनेंस बढ़ रही थी। आप देखें अगर अगस्त से दिसंबर तक देखें तो बिटकॉइन की डोमिनेंस जो है वो मोटा-मोटा 40% से 65-70% तक चली गई थी। तो ये हमें ध्यान रखना है कि इस समय क्या हुआ, सारे इन्वेस्टर का ध्यान बिटकॉइन की तरफ चला गया, उन्होंने ऑल्ट कॉइन की तरफ कम ध्यान दिया। बिटकॉइन डोमिनेंस की अगर आपको डेफिनेशन नहीं पता है तो मैं सिंपल शब्दों में बताता हूं। जब बिटकॉइन में ज्यादा निवेश हो रहा हो और ऑल्ट कॉइन्स में कम, ये नहीं कि आपको प्राइस में नहीं दिखेगा, बट ओवरऑल जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो इस समय बिटकॉइन में ज्यादा हुई। पर जब बिटकॉइन अपने पीक पर आ गया, शुरू से शुरू करते हैं, 2017 में बिटकॉइन की डोमिनेंस सबसे पीक पर थी 100%, ठीक है। बट जैसे जैसे बिटकॉइन का प्राइस कम हुआ सितंबर तक, बाकी ऑल्ट कॉइन पंप हुए। पर जब बिटकॉइन पंप हुआ, बिटकॉइन सितंबर से लेकर नवंबर तक पंप हुआ था 2017 में, बिटकॉइन की डोमिनेंस भी पंप हुई, यानी कि पैसा बिटकॉइन में आया, ऑल्ट कॉइन उतना तेजी से नहीं बढ़े। मैं जूम इन करके दिखाता हूं, अगस्त में बिटकॉइन की, अगस्त 2017 में बिटकॉइन की डोमिनेंस थी करीब करीब 50 और दिसंबर तक जाते जाते करीब करीब 70 के ऊपर चली गई। तो इसका मतलब मैं आपको ऑल्ट कॉइन चार्ट भी दिखाऊंगा और मैं आपको देखना भी सिखाऊंगा। आपको ट्रेडिंग व्यू पे जाके B T C dot D लिखना है और बिटकॉइन लिखने के लिए B T C U S D लिखना है, ठीक है। तो बिटकॉइन का प्राइस अगर आप देखें तो ऑलमोस्ट बीस हजार डॉलर तक गया, बिटकॉइन की डोमिनेंस 75 तक चली गई। इस दौरान ऑल्ट कॉइन्स जो है वो बढ़े, पर इस तरह नहीं बढ़े जैसे बिटकॉइन बढ़ा। बिटकॉइन टेन एक्स हुआ, दो हजार डॉलर से बीस हजार डॉलर हुआ।
डोमिनेंस जो है इसीलिए ऑल्ट कॉइन कैचअप नहीं कर पाए। अब ये ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इसके बाद मैं आपको स्ट्रैटेजी बताऊंगा कि आपकी ऑल्ट कॉइन की स्ट्रैटेजी कैसे बनती है। बिटकोईन जब इतनी तेजी से बढ़ने लग जाता है, ऑल्ट कॉइन कई बार पकड़ नहीं पाते उसको। पहला ऑल्ट कॉइन, बाप ऑफ ऑल्ट कॉइन, हम Ethereum को देखते हैं। अगर आप Ethereum पे नजर डालें तो Ethereum का प्राइस जो है वीकली बेसिस पर अगस्त सितंबर 2017 से लेकर दिसंबर तक उतना तेजी से नहीं बढ़ा, आपको ऑलमोस्ट फ्लैट लग रहा होगा। पर जब बिटकोईन पीक पर चला गया, बिटकोईन पीक के बाद देखिए क्रैश हुआ है, Ethereum उसके बाद बढ़ा है। क्या मजेदार सीन है, क्या मजेदार एग्जाम्पल और इलिस्ट्रेशन है हमारे लिए। दिसंबर, 11 दिसंबर 2017 के बाद एक्चुअली Ethereum पंप हुआ, जब बिटकोईन डंप होना शुरू हुआ था एक तरह से, या स्लो डाउन हो गया था। इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम ट्रांसफर इन्वेस्टमेंट कहते हैं। यानी कि जब इन्वेस्टर्स का बिटकोईन से पेट भर गया, जब उन्होंने दस एक्स बिटकोईन से रिटर्न ले लिए, तो वो बिटकोईन से पैसा निकाल के Ethereum में डाले। देखिए गौर से देखिए, दिसंबर 2017 में बिटकोईन पीक पर था, नीचे गया, तब Ethereum में एक्चुअली पंप आया। नवंबर दिसंबर के बाद Ethereum में पंप आया। ये मुझे लगता है कि इस समय जो लोग बोर हो रहे हैं कि हमारे ऑल्ट कॉइन स्लो नहीं हो रहे, मैं कमेंट्स पढ़ रहा हूं, लोग कह रहे हैं अरे सारा सारा दिन एक ही प्राइस है, मूव नहीं हो रहा है। बिटकोईन एकदम से झटका मारेगा और 53,000 पे जाएगा, फिर एक दिन झटका मारेगा 63 पे जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। ऑल्ट कॉइन्स कैचअप करना शुरू करते हैं बाद में। तो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए या ऑल्ट कॉइन में लॉन्ग टर्म एंट्री लेने की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए? Let bitcoin pump first. एक मजेदार चीज और दिखाता हूं, आप Ethereum या किसी भी ऑल्ट कॉइन के बिटकोईन में पेयर देखो। जैसे यहां पे आपको दिखा रहा हूं ETH BTC, ये क्या है? Ethereum और बिटकोईन का कॉम्बिनेशन। अगर आप नोट करो जो मैंने आपको इलिस्ट्रेशन बताई थी कि जुलाई अगस्त तक ऑलमोस्ट बिटकोईन टू, टू Ethereum जो था वो 7.07 था, यानी 7% रेशो थी। बट जब बिटकोईन बहुत पंप हो गया तो इसकी जो पेयरिंग थी वो डाउन होके तीन परसेंट, डेढ़ दो परसेंट तक आ गई थी। ये अगर आप चार्ट देखोगे आपको पता चलेगा कि अगर Ethereum टू बिटकोईन या पर आपका ऑल्ट कॉइन टू बिटकोईन नीचे जा रहा है तो रुक जाओ, ऑल्ट कॉइन मत खरीदो, लेट बिटकोईन पंप, जैसे मैंने कहा है ना। तो ये आपको पेयरिंग देखना बहुत जरूरी है। DOT to BTC, Ethereum to BTC, ADA to BTC, जब ये नीचे जा रही हो तो आप Ethereum अपने ऑल्ट कॉइन को मत खरीदो, तो आप वेट करो। एक और टेक्निक बताता हूं, आप अगर आप ट्रेडिंग व्यू पे जाके टाइप करेंगे टोटल, तो ये टोटल मार्केट कैप है, जैसा आप जानते हैं, इस पे भी आप निगाह रखो टोटल मार्केट कैप कैसे पंप हो रही है, उसके साथ साथ आपके पेयर, आपके ऑल्ट कॉइन, आपके Ethereum के साथ मार्केट कैसे पंप हो रही है। एक तो आप लगाएंगे टोटल, एक दूसरा जो इंडिकेटर आप देख सकेंगे टोटल टू। टोटल टू क्या है? टोटल तो है पूरी मार्केट कैप, सारे सारी क्रिप्टो के मिला के। टोटल टू क्या है? टोटल टू है सारी क्रिप्टो के मार्केट कैप माइनस बिटकोईन। तो इन चार्ट्स को आमने सामने रख के हमेशा देखो, अगर टोटल बढ़ रहा है और टोटल टू नहीं बढ़ रहा है और टोटल थ्री भी है, टोटल थ्री क्या है? Ethereum plus bitcoin.
इन तीनों को कंपेयर करो और देखो क्या बिटकोईन ज्यादा तेजी से बढ़ रहा है। और उससे भी बढ़िया क्या है, आप, आपके जो आपका जो ऑल्ट कॉइन है, जैसे कि डॉट, डॉट बिटकोईन का कॉम्बो देखो, अगर डॉट बिटकोईन नीचे जा रहा है तो आपको अभी अपना डॉट नहीं खरीदना है, डॉट एडा नीचे जा रहा है तो आपको अपना डॉट नहीं खरीदना है। एक और चार्ट, एक और जो सिग्नल मुझे बहुत अच्छा लगता है वो है ऑल्ट कॉइन सीजन। ये आपको सिंपल जाके गूगल पे सर्च करना ऑल्ट कॉइन सीजन, वो बताता है कि आप अगर ऑल्ट कॉइन सीजन नीचे है तो आपके लिए खरीदने का टाइम अच्छा है। ये बेसिकली ज्यादातर ऑल्ट कॉइन्स आज की डेट में बिटकोईन के कंपैरिजन में कहाँ है, रेड में है, ग्रीन में है, ऑरेंज में है, किस तरह है, वो आपको सजेस्ट करता है कि आपको खरीदना चाहिए कि नहीं। जैसे अगर आपको ऑल्ट कॉइन सीजन जो है नीचे की तरफ है, 25, 20, 15 की तरफ है, इसका मतलब बिटकोईन टॉप कर चुका है, अब ऑल्ट कॉइन के टॉप करने का टाइम है। दोस्तों इस वीडियो के दूसरे हिस्से में हम Transient और Gpool के बारे में बात करेंगे। क्यों? क्योंकि आज हम लोगों की समस्याएं सुन रहे हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि अरे आपने काफी दिनों से जेम ऑफ altcoins के बारे में बात नहीं की है। जो लोग इस चैनल से जुड़े हुए हैं आप जानते हैं पिछले महीने हमने Gpool के बारे में बात की थी। क्या है Gpool? Gpool बेसिकली एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो रिटेल इन्वेस्टर्स को सीड इन्वेस्टर बनाने में हेल्प करता है। या सिंपल भाषा में कहें, जब कोई नया प्रोजेक्ट आता है जिसमें जो कि डंप प्रूफ है, डंप प्रूफ कैसे ये लोग आइडेंटिफाई करते हैं? ये लोग ऐसे ऐसे केवल ऐसे प्लेटफॉर्म्स को, ऐसे कॉइन्स को लिस्ट करते हैं जिनकी टोकनॉमिक्स अच्छी हो, जिसमें रग पुल के चांसेस कम हो और जिसमें पंप और डंप नहीं हो। ये टोकनॉमिक्स अपने हाथ से क्रिएट करते हैं, जिसपे एक लेटेस्ट, अगर आपको याद हो मैंने आपको डीपो और Gpool के बारे में बताया था जिसमें ऑलरेडी 5 से 10x तक रिटर्न आ चुका है केवल सितंबर के महीने में। अगेन आपको फोमो नहीं होना है और इन कॉइन्स पे जंप नहीं करना है। ये केवल मैं आपको पुराना बता रहा हूं, जो अगर आप पुरानी वीडियो जाके देखें आप देख पाएंगे डेपो और Gpool के बारे में हमने बात की थी सितंबर के महीने में। यहां पर हम जेनेसिस और Transient के बारे में बात कर रहे हैं। Transient क्या है? Again it is launching on Gpool, but अपने आप में Transient क्या प्रॉब्लम रिजॉल्व कर रहा है? ये basically Amazon of smart contracts है। Transient जो एक नया प्रोजेक्ट है जो कंपीट करेगा सोलाना से, करदानो से स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में। अमेजॉन क्यों है? क्योंकि ये वेब बेस्ड स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है। आप में से कोई भी बंधु जो अपना स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाना चाहते हैं, जिसका अपना छोटा बैंक है, अपनी छोटी दुकान है, वो करदानो जैसी बड़ी कंपनी पे जाने के बजाय इस Website पे जाके अपना कस्टम स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बना सकते हैं। ये कोड फ्री है, तो बिल्कुल आप अगर नॉन टेक्निकल भी हैं तो आप बना सकते हैं। इंटरपोर्टेबिलिटी भी है इसमें, इंटरऑपरेबिलिटी भी, कि अगर आप किसी और स्मार्ट चेन के ऊपर अपना प्रोजेक्ट बना चुके हैं, मान लीजिए डॉट पे या कोसामा पे या सोलाना पे, तो आप इसमें मूव कर सकते हैं। सीमलेस है, रियल वर्ल्ड है, सिंपल है। कहने का भाव यह है कि जो छोटी कंपनियां, छोटे जो दुकानदार हैं, छोटे ट्रेडर्स हैं, वो अगर बड़े-बड़े स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के साथ काम नहीं कर सकते हैं। अक्सर कहा जाता है कि करदानो वगैरह तो केवल बैंकों के लिए बने हुए हैं, एचडीएफसी को बनाना होगा स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट तो वो उसके पास जाएगा। मुझे अगर मुझे एक छोटी कंपनी है, मेरी मेरी एक डिजाइन फर्म है, तो मैं किसके पास जाऊं? तो मैं Transient जैसी कंपनी, जो मैं Transient की Website पे जाऊंगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप अपनी रिसर्च करें, वहां पर जाके अपना स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बना सकता हूं। अब Gpool ने इसको क्यों चुना है? क्योंकि इसकी टोकनॉमिक्स अच्छी है, टोटल सप्लाई केवल दो सौ इक्यानवे, दो सौ, दो सौ इक्यानवे मिलियन है, सेल प्राइस बहुत कम है। Gpool प्लेटफॉर्म पे जाके आप Transient का इनिशियल कॉइन ऑफरिंग आईसीओ में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जिसमें अक्सर मेरा, मेरा जहां तक अभी तक का अनुभव है, Gpool प्लेटफॉर्म के ऊपर जितने भी आईडीओ आए हैं ज़्यादातर वो दो तीन महीने में फाइव एक्स हो जाते हैं। पर आपको संयम रखना होगा, क्योंकि हमेशा याद रखिए इस तरह के कॉइन जो है, जैसे रेनी कॉइन भी है, ये मैं आपको दिखाता हूँ कई बार बीस परसेंट पच्चीस परसेंट अप है, पर ये नीचे भी बहुत तेजी से जाते हैं, बट वापसी करते हैं, ठीक है। तो ये आपको अपना रिस्क एसेस करके चलना है। दूसरा कॉइन जो Gpool के ऊपर लॉन्च होने वाला है वो है Merrymen. इसमें भी अगेन एक अच्छा कॉन्सेप्ट है। क्या अच्छा कॉन्सेप्ट है? बेसिकली ये सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेस से आपको डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज पे मूव करने में हेल्प करता है। कैसे? जैसे लोग, अगर आपको केस याद हो, रॉबिनहुड डाउन हो गया था पीछे, जब मार्केट में बहुत बड़े बड़े पंप डंप आते हैं तो अच्छी खासी सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेस कॉइन डीसीएक्स वगैरह डाउन हो जाते हैं। Merrymen क्या करता है, लोगों को अपना पोर्टफोलियो डी-सेंट्रलआइज्ड ऐप पे मूव करने में हेल्प करता है। तो इनका ये आईडीओ आने वाला है, तो इसके लिए इन्होंने भी फ्री एयर ड्रॉप दिया है। कुछ नहीं करना आपको, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके एयर ड्रॉप के लिए फ्री के लिए अप्लाई करना है। मिल गया तो अच्छा है, नहीं मिला तो कुछ नहीं है। ये मुझे लगा अपनी कम्युनिटी के लिए फ्री चीजें देने में एक, एक वो है। मैं आपको इन्वेस्ट करने के लिए बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूँ, ये बिल्कुल इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। आपको अपना एक एक पैसा सूंघ के, स्मेल करके, चख के खर्च करना है। बहुत ही प्रीशियस मनी है, हमें किसी को भी दान में नहीं देना है। पर हम आपको ऐसे प्रोजेक्ट ला के देते हैं जिसमें अगर आप सौ पाँच सौ रुपए लगाना चाहें, जैसे कि मैंने आपको Transient के बारे में बात की, मैं उसमें खुद हजार रुपए लगाने की सोच रहा हूं। जैसे मैंने आपको हमेशा कहा है, अगर मुझे कॉन्सेप्ट में बहुत विश्वास आता है, जैसे रेनिकॉन में, तो मैंने पांच हजार लगा दिए। और इसमें मैं प्रिपेयर्ड भी रहता हूं कि अगर मैं दस जगह लगा रहा हूं ऐसे वाले नए कॉन्सेप्ट में, जिनको मैं जेम ऑफ कॉइन कह सकता हूं, आप इसको शिट कॉइन भी कह सकते हैं, उसमें जो है दस में से पांच में अगर मुझे फाइव एक्स टेन एक्स आ जाता है और बाकी जो है मेरे जीरो भी हो जाते हैं, ओवरऑल मेरी, मेरा परफॉर्मेंस जो है ओवरऑल पोर्टफोलियो का तीन गुना होता है। टचवुड अभी तक जो है हमें ज्यादातर इसमें प्रोजेक्ट्स में पांच से दस एक्स आया है। अगर आप चैनल से जुड़े हुए हैं तो आप जानते हैं हमने बेटयू भी बताया था और भी वीयू भी बताया था, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बताए थे। खैर यहाँ पे Merrymen और Transient की बात हो रही है। मैं कुछ भी आपको हार्ड सेल नहीं करूंगा क्योंकि इसमें से कुछ भी स्पॉन्सर्ड नहीं है। केवल आपके लिए एक, एक प्लेटफॉर्म है कि अगर आप जाके रिसर्च करना चाहें तो आप जरूर रिसर्च कर सकते हैं। मैंने आपको मेरिट्स बताई थी, क्या होता है सेंट्रलाइज एक्सचेंज से डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज में मूव करना, आप जानते हैं कि बड़ी इंडस्ट्री बन सकती है ये। क्या होता है custom open source available for all smart contract बनना, Transient जो प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है, बड़ी चीज हो सकती है। तो हम टारगेट करते हैं ऐसे कॉइन्स को जिनकी वैल्यू आज बहुत ही कम है, पर आगे जाके वो बड़ा बन सकते हैं। तो ये सारा दोस्तों आज का हमारा स्पेशल था। अगला दो मिनट में आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा, ध्यान से सुनिएगा। एक तो गिव अवे के बारे में, वो मैं आपको सबसे पहले बता दूं, बहुत सारे चैनल लोग, हजारों लोग नए जुड़े हैं तो उनको गिव अवे का रूल नहीं पता। गिव अवे में हम हर रोज एक सवाल पूछते हैं जिसका आपको आंसर कमेंट करके बताना होता है, पर हम सोमवार को एक यूजर चुनते हैं। काफी समय आप देख रहे थे, एक आधा कुछ ज्यादा नहीं, एक आधा कमेंट आया था कि आप वाकई गिव अवे देते भी हो, तो मैंने उन, उन बंधु को बताया था आप किसी भी सोमवार को हमारी वीडियो उठा के देख लीजिए। वीडियो के स्टार्टिंग में ही जो उस हफ्ते का विनर होता है उसका मैं बीएससी ट्रांसफर जो भी मैंने किया होता है उसका स्क्रीनशॉट डालता हूं। और जो लोग पुराने जुड़े हुए हैं जानते हैं मैं हमेशा अगर दो हज़ार रुपये बोलता हूँ तो मैं पाँच हज़ार देता हूँ, पाँच हज़ार बोलता हूँ तो दस हज़ार देता हूँ। पिछली बार, पिछले हफ्ते मैंने डिसाइड किया था कि मैं सौ डॉलर दूंगा, तो जो भी लकी विनर थे, मुझे उनका नाम अब याद नहीं है, तो उनको जो है सौ डॉलर मिले थे, करीब साढ़े सात आठ हज़ार रुपये। इस हफ्ते अगले अगेन कल मैं विनर अनाउंस करूंगा और इस बार मैं आपको फिर सरप्राइज करूंगा, क्योंकि भगवान की दया से, ऊपर वाले की दया से, अल्लाह के रहम से प्रॉफिट अच्छा हो रहा है, मार्केट अच्छी जा रही है, तो मेरा मानना है कि मैं आपको दूं, केवल आपको ही नहीं और भी बहुत सारे लोग जिनको आप जानते नहीं हो, जो जरूरतमंद है उनको भी दूं। तो ये मेरा काम रहता है। हाँ, एक चीज और, अगर आपको गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है और आप कर रहे हैं तो आज प्लीज अपना बीएससी एड्रेस डाल दीजिए। अगर आप अपना बीएससी एड्रेस नहीं डालेंगे, जो कि बाईनैंस स्मार्ट चेन एड्रेस है, जो आपकी बाईनैंस की ऐप के अंदर अगर आप यूएसडीटी पे जाते हैं ट्रांसफर सेक्शन में तो वहां पे मिलता है। आप प्लीज अच्छे से रिसर्च कीजिएगा, वो वाला दीजिएगा जिसके, जिसमें मैं पैसा डाल सकता हूं, क्योंकि मुझे पैसा लेने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। और जब मैं ये बोल ही रहा हूं तो मैं आपको ये भी बोल रहा हूं कि Telegram पर कहीं पर भी मुझे आपसे प्राइवेट कॉन्टैक्ट नहीं करना है दोस्तों। आप अपना पैसा बचा के रखिए प्लीज, किसी के स्कैम के चक्कर में मत पड़े। अगर आपको लगता है कि अगर आपका बीएससी एड्रेस डालने से आपको खतरा है तो प्लीज बिल्कुल मत डालिए। अगर आपको समझ नहीं है इस चीज की, केवल गिव अवे के चक्कर में अगर आप कुछ और डाल बैठेंगे तो मैं नहीं चाहता हूं कि आप पब्लिकली किसी को कुछ एक्सपोज करें। बाईनैंस स्मार्ट चेन एड्रेस गूगल करें, वो जिसमें मैं आपके अंदर पैसा डाल सकता हूं, जैसे कि यूपीआई में आप पैसा डालते हैं, मुझे यूपीआई एड्रेस अगर आपका मिले तो मैं आप पैसा निकाल नहीं सकता हूं, मैं केवल डाल सकता हूं। तो आज के जो विनर होंगे, इस हफ्ते के जो विनर होंगे उनको मैं कल अनाउंस करूंगा। ये था पॉइंट नंबर वन। दूसरा क्या था, Telegram चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देता हूं, जो कि फ्री चैनल है, उसमें कोई सिग्नल नहीं है, कम्युनिटी आपस में डिस्कस करे उसके लिए। मैं भी ज्यादा उसमें एक्टिव नहीं रहता हूं, अगर आप देख सकते हो तो। मेरा ये पर्पज नहीं है कि मैं आपको कुछ योगदान दूं। हाँ, अगर मुझे कुछ अच्छा पता चलता है तो मैं आपको बताता हूं, पर इस पूरे चैनल पे मेरा ये मेन ऑब्जेक्टिव है कि आप सीखें, आपको रिसर्च करनी आए। आज की पूरी वीडियो अगर आप शुरू से एंड तक देख रहे हो तो ये आपको सिखा रही है कि आप कैसे अपने चार्ट्स खुद बनाएं। अगर आपका आईसीपी में इन्वेस्टमेंट है तो आईसीपी बीटीसी कॉम्बो देखो, अगर वो लगातार गिर रहा है तो शायद आईसीपी बढ़ेगा। मैं आईसीपी के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, केवल एक एग्जांपल ले रहा हूँ। आडा बीटीसी देखो, आप लूना बीटीसी देखो, वन इंच बीटीसी देखो, अपनी बीटीसी पेयरिंग चेक करो और देखो क्या बीटीसी आपके कॉइन से ज्यादा पंप कर रहा है। वैसे अमूमन मैं सोचता हूं कि ऐसे कॉइन में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए जो बिटकॉइन के मुकाबले कम बढ़ रहा हो। और ये देखने का तरीका केवल ये नहीं कि आप परसेंटेज चेक करें कि बिटकॉइन इतना परसेंट बढ़ा, मेरा कॉइन इतना बढ़ा, वो गलत तरीका है। आप बीटीसी पेयरिंग के साथ चेक करो। दोस्तों मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, आज का वीडियो मैं जानता हूं बहुत ही इंटरेस्टिंग था। आप प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करो। आप लोग लाइक नहीं करते हो तो उससे मोमेंटम जाता है। आपने देखा था मैंने बहुत बड़ा चैनल पहले बनाया था, फिर मैंने बंद कर दिया था। बहुत सारे जेन्युइन लॉयल फॉलोअर्स थे क्रिप्टो मिलियनेयर के। प्लीज़ ऐसा मत कीजिए कि ये भी चैनल बंद करना पड़े, क्योंकि मुझे आपका प्यार चाहिए, आपका आश्वासन चाहिए, आपका विश्वास चाहिए, वही मुझे पंप करता है इतनी सारी रिसर्च करने के लिए, इतना सारा आपको देने के लिए, और आप भी, और आपसे अनुरोध करने के लिए कि आप भी लोगों को दें। इसी विश्वास के साथ दोस्तों मैं वीडियो एंड करता हूं। अपना ख्याल रखिए, अपने माँ बाप का ख्याल रखिए, अपनी सोसाइटी का ख्याल रखिए। जय हिंद।